कंवेज में आρη दाड़ी मूचों के बाल को कैसे रिमूब किया जाता है अगर आपके भी बहुत ही में दाड़ी मूचों में बाल आचुके तो उन बालोगों जड़ से कैसे हाटा जाता है जिससरे की वो दूबार ना आए है हाइ मैं जूब Ball आधा की लोग कमेंट समारने लग जाते हैं तो बहुत बड़ा हो गया है यार। कहीं न कहीं आपकी एज को ले के आपके आपको हर दिन सुनने को में लोगों काम है बोलना लेकिन आप अगर नहीं चाहते हो कि यह आपके दाड़ी के बाल है उनको आपको बड़ा नहीं करना तो आप उसको कैसे कर सकते हो आपने इसके लिए बहुत सारे यूज भी कर रखे होंगे जैसे कि नेश्रल टीटमेंट जो आप कर सकते हो दाड़ी के बालों की ग्रोथ कम करने के लिए ट्रीमिंग होता है और अगर आप सेविंग करो के तो और भी ज्यादा आपके बाल बढ़ने लग जाते तो यह प्रब्लम्स अक्सर बहुत से लोगों यूज करो मुझे इसके बारे कुछ नहीं पता बस मुझे मेरी दाड़ी के बाल कम करना या पर उनको रिमूब करना तो इसके लिए एक बहुत ही अच्छा ट्रीटमेंट जो कि नेश्रल ट्रीटमेंट आप उससे आपकी बालों की ग्रोथ भी खम होगी और आपकी दाड़ या बच्चे हो तो बच्चों के दाड़ी मेंसे भी अच्छी नहीं लगती है तो इसके लिए आप पपीता का सकते हो उससे आपके दाड़ी मुझे की ग्रोथ बहुत ही कम होने लग जाए यह एक नेश्रल तरीका रहता है जब भी आपको लगे कि हमको आमारी दाड़ी भी जाख लेदा है इसमें आपको एक जम्मस या चिद्देतव की दाड़ी है आपके पाल आपका फेस है उतने आपके बढ करना है तो इसमें उसके साब से मिक्स कर सकते हैं यह बच्क पर पशक कर सकते हैं अब तो इसके आपके बालों बना आए जैसे यह सूखे तो आपको स्लोली स्लोली हाथ बेड़ना है वो हाथों से आपके बाल निकल के आ जाएंगे तो यह बहुत ही आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगी इससे क्या होता है जब आप यह फेस्ट का यूज करते हो पपीता और अंदी का तो उससे आपकी दढ़ी पहुत ही सिल्की मुलाय हो जाती है और आपकी इसकी बहुत ही सौप्ट हो जाती है जैसे करण आप जैसे ही आपके फेस पर आपके हैर्स आ जाएंगे तो ना तो इससे आपको पैंड होगा ना आपके पेस पर बिल्कुल होते हैं बहुत से लोग क्या करते हैं जो दागे से आप निकालती है आप रिधनार गए बनालों करतेह हैं तो उससे डाड़ी की ग्रोथ कम होती और अगर जिसको नीच है तो वह तीम nga का बिदावऄ किसी सुज के बिदावऄा किसी इस तिन्गी एक नेशनली होता है यह ऐक इसके कोई side effect नहीं होते और जितना आप पपाया खाऊगे या पर इतना इस पेश्ट को लगाऊगे इस पेश्ट से आपकी skin और गिलो करेगी यानि आपका जियो skin करेंगे और ज्यादा गोरा हो जाए तो आप ऐसी डेंस अना लो कि हमें treatment का यूज करेंगे तो हमें यह side effect हो सकते हैं या हमें यह problem हो सकती है या फिर हमाई दाड़ी वापस नहीं आ सकती इससे कुछ नहीं होता इससे सिर्फ आपके दाड़ी के जो पतली पतली रूमर रहते हैं बिल्कुल मतलब कि नैस्ट्रों जैसे कि बच्चे के बाल रहते हैं उस आपके बाल फिर दुबारा आने लग जाएंगे और इससे आपकी दाड़ी काली नहीं मोटी भी नहीं होगे जब भी आप चाहो के हमें दाड़ी के बाल और भी ज्यादा बड़े करना है तो आप इस treatment को बंद करके आप दुबारा वैसे ही life enjoy कर सकते हैं यारी एक और बात म पंद्रा साल है तो अभी आपको दाड़ी अच्छी नहीं लगए आपके माइंड में दाड़ी के thinking नहीं लिए लेकिन जैसे ही आप college life में आउगे तो आप जिस भी आप जो भी आपका फ्रेंड बनेगा या आपके आसपरोस में जो college के student रहेंगे उनकी दाड़ी आपको अ इसी टाइप में परिशान को रहें तो आपको ऐसा ट्रीटमेंट यूजी नहीं करना है जिससे आपके दाड़ी कभी ही नहीं आए अब जब यांगेज में आओगे 18-20 साल को जावत आपके automatic दाड़ी अच्छी लगने लग जाएगे आपके health diet अच्छी हो जाएगे तो इस Instagram या फिर मेरे FBID फे मुझे follow कर सकते हो लिंक नीचे आपको description मिल जाएगा थैंकि पूछ वीडियो स्च्छी होगे